Hello guys, welcome back to my channel. आज हम अपने चैनल पे बनाने जा रहे हैं रोली चावल की बहुत सुंदर सी पैकिंग। तो उसके लिए हमें चाहिए एक quilling स्ट्रिप और कुछ मोती। तो बस ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए, हम एक राउंड ऑब्जेक्ट लेंगे जितना बड़ा हमें बनाना है उस उसके मैचिंग उसके अकॉर्डिंग हम वो कार्डबोर्ड काट लेंगे और एक बॉटल या किसी के के राउंड हम quilling स्ट्रिप को ऐसे लपेट लेंगे। कलर आप अपने मनपसंद का लीजिएगा, इसको थोड़ा सा वो करके टाइट करके करिएगा और इसके दोनों एजेस आउटर भी और इनर भी चिपकाना होगा ताकि ये बाद में खुले ना। तो देखिए हमने इसको चिपका दिया है। अब हमने जो गोल गत्ता कट किया था उस पर हम ये राउंड ये quilling स्ट्रिप को चिपका देंगे। तो देखिए अब चिपका दिया है। अब हम दूसरे कलर का quilling स्ट्रिप मैंने लिया है ये वाला, और इसको हम तीन फोल्ड करके कट कर लेंगे। देखिए, और अब इस quilling इसको टाइट कॉइल बना लेंगे। quilling स्ट्रिप की हम छोटे छोटे ऐसे कई कॉइल्स बना लेंगे और इसके एजेस को चिपकाते जाएंगे। तो अब हमने कई कॉइल्स ऐसे तैयार कर लेने हैं। और अब हमने जो ये राउंड बनाया था इसके बीच में पार्टीशन करने के लिए हमने एक quilling स्ट्रिप को ही डबल फोल्ड करके इसमें चिपका दिया है। और आ, कोई भी कलर का आप ले सकते हैं। तो एक में रोली भरना है हमें, छोटे स्पून से भरिएगा ताकि ये बिखरे ना। और उसके बाद दूसरी तरफ चावल हम डाल देंगे। तो अब ये roli chawal तो हमारा भर गया। अब हम इसको एक ट्रांसपेरेंट सेलो टेप से इसके ऊपर चिपका देंगे और राउंड इससे थोड़ा बड़ा कट कर लेंगे ताकि इसके एजेस को हम ऐसे फोल्ड करके चिपका सकें। तो देखिए अब हमने राउंड कट कर लिया है। अब बीच बीच में कट मारते जाएंगे, जो गोल चीज़ को चिपकाने के लिए जैसे कट मारते हैं, और इसको चिपकाते जाएंगे। तो देखिए अब ये चिपक गया। अब हम इसके अराउंड जो हमने टाइट कॉइल्स बनाई थी वो लगा देंगे, चारों तरफ लगाना है हमें। तो बस ऐसे चिपकाते जाएंगे। अब देखिए मेरे पास quilling स्ट्रिप थोड़ी कम पड़ गई थी तो मैंने क्या किया है, जो नीचे बचा है उसको ऐसे चिपका दिया है। तो मैं आपको ये बताना चाह रही हूँ कि अगर आपके पास कम हो तो आप इसकी डिज़ाइन थोड़ी सी चेंज कर देंगे तो भी बहुत सुंदर लगेगा। तो देखिए अब ये मैंने इसको ऐसे बना दिया है। अब इसके ऊपर हम एक एक मोती चिपकाते जाएंगे। आप इसमें कोई भी कलर का मोती या फिर वो कट मोती चिपका सकते हैं या वो जो स्टोन होते हैं कुंदन वो चिपका सकते हैं, आपकी मर्ज़ी है। ये हर तरह से बहुत सुंदर लगेगा और एकदम टू मिनट्स DIY है ये।
अब इसके चारों ओर मैं गोल्डन डोरी चिपकाऊंगी। तो देखिए ये वीडियो थोड़ा स्किप हो गया, बट आप देखिए सिंपली गोल्डन डोरी चिपकाई हुई है। अब हम, मुझे ये नीचे से थोड़ा खाली लग रहा है तो मैं क्या कर रही हूँ कि इसमें एक ग्रीन कलर का मैंने क्विलिंग स्ट्रिप लिया, उसको हाफ कर दिया और फिर उसको डबल फोल्ड करके, फिर डबल फोल्ड करके देखा, अब ये बड़ा लग रहा है तो हम इसको थ्री फोल्ड करेंगे, डबल फोल्ड करेंगे फिर तीन बार करेंगे। तो देखिए ऐसे चिपका देना है हमें दोनों तरफ, दो दो ऐसे तैयार करने हैं और दोनों के एजेस को पहले चिपकाना है और उसके बाद इस पे चिपका देना है। तो एजेस को चिपका दिया हमने। अब हम इस डिज़ाइन पे चिपका देंगे ऐसे। तो ये थोड़ा टाइम लगता है सूखने में, तो आप दो मिनट इसको दीजिएगा सूखने में। अब देखिए ऐसे फैला हुआ लग रहा है, तो हमें क्या करना है, इसके एजेस को भी, ऊपरी एजेस को भी ऐसे चिपका देना है। जैसे ये देखिए ये फैला हुआ लग रहा है तो इसको हम ऐसे चिपका देंगे। तो यहाँ जहाँ से पकड़ के देख लेते हैं, जहाँ तक निशान आएगा वहाँ पे फेविकॉल लगा के ऐसे चिपका देंगे और इसको सूखने के लिए थोड़ा छोड़ देंगे। और इसकी पत्ती को हल्का सा हाथ से ही खोल लेना है ताकि थोड़ा सा वो हो जाए। हाँ देखिए अब इसको ऐसे चिपका दिया है जब, और इसको सूखने के लिए हम छोड़ देंगे। तो देखिए हमारी roli chawal की बहुत ही सुंदर सी पैकिंग तैयार हो गई और वो भी बिल्कुल दो मिनट में लग रही है ना, बहुत सुंदर। तो इस rakshabandhan आप भी अपने भाई भाभी को इतने सुंदर roli chawal ki packing भेजिए और कुछ नए तरीके से भेजिए। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you so much.